दोस्तों, आज मैं आपके हाथ पैरों को गोरा बनाने की एक ऐसी ज़बरदस्त ट्रिक बताने वाली हूँ, जिसके इस्तेमाल से आपके हाथ पैर बिल्कुल गोरे हो जाएँगे, टैनिंग दूर हो जाएगी, दाग धब्बे दूर हो जाएँगे। सिर्फ तीन रुपए से ही आप अपने हाथ पैरों को बिल्कुल चमका सकते हैं। तो चलिए फटाफट से देख लेते हैं ये कौन सी रेमेडी है। लेकिन वीडियो शुरू होने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे ज़रूर करना चाहूँगी, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसी इंटरेस्टिंग अमेजिंग वीडियोस मैं आपके लिए लाती रहती हूँ। साथ ही वीडियो पे छोटा सा लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक एक लाइक मेरे लिए बहुत मायने रखता है। दोस्तों, सबसे पहले आपको इसे बनाने के लिए चाहिए होगा शैम्पू। जी हाँ दोस्तों, आप यहाँ पर आपका कोई भी फेवरेट शैम्पू ले सकते हैं। तो यहाँ पर एक मैं पूरा पाउच ले लूँगी। अगर आप शैम्पू की बॉटल का इस्तेमाल करते हैं दोस्तों, तो आप यहाँ पर एक चम्मच शैम्पू का इस्तेमाल कीजिए। उसके बाद हमारे हाथ पैरों को चमकाने के लिए, टैनिंग को दूर करने के लिए हम यहाँ पर डालेंगे दो चुटकी हल्दी पाउडर। दोनों को ना आप अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए। हल्दी पाउडर आप जैसे कि जानती हैं कि एंटीसेप्टिक, एंटीबैक्टीरियल गुणों से भरपूर होती है। यह आपके स्किन पर किसी भी तरीके के इन्फेक्शन को होने से रोकती है। साथ ही साथ आपकी रंगत को भी ये निखारती है। यहाँ पर मैंने ली है वाइल्ड टर्मरिक, इसलिए मैंने थोड़ी सी हल्दी यहाँ पर जैसे दो चुटकी डाली है। अगर आप किचन वाली हल्दी का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप यहाँ पर एक चुटकी हल्दी का इस्तेमाल कीजिए। अब जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा, इसमें आपको डालना है नींबू का रस। नींबू में होता है ढेर सारा विटामिन सी। जितनी भी डार्कनेस हमारे स्किन पे होती है उसे तेज़ी से दूर करता है नींबू का रस। साथ ही साथ हमारी रंगत को भी निखारता है, स्किन को लाइटन करता है और स्किन को चमकदार बनाता है। दोस्तों, इस रेमेडी को आप केवल अपने हाथ पैरों पर लगाएंगे, इसको आपको अपने चेहरे पर नहीं लगाना है। आपको इन तीनों को ना खूब अच्छी तरीके से मिक्स करना है। अभी तीनों ही चीज़ें जो हैं आपस में अच्छे से मिक्स हो चुकी है। अब मैं इसे आपको जो है आपकी स्किन पर अप्लाई करने का तरीका बताती हूँ। तो देखिए दोस्तों, अब आपको अपने हाथों पर लगाना है, अपने पैरों पर लगाना है। मैं जो है इसे अपने अभी हाथों पर लगा के बता रही हूँ। आपको अच्छे से ना इसे अपने पूरे हाथ पर मसाज करते हुए लगाना है, जिससे कि जितनी भी डर्ट है, टैनिंग है, गंदगी है, सारी की सारी तेज़ी से रिमूव हो जाएगी। ये रेमेडी आपको इतना ज़्यादा फ़ायदा करेगी, इतना ज़्यादा आपकी स्किन को ग्लोइंग बनाएगी ना कि आप इसके रिजल्ट्स देखकर खुश हो जाने वाले हैं। और इसे आपको जो है कम से कम हफ्ते में तीन बार ज़रूर इस्तेमाल करना है, जिससे कि आपकी जितनी भी टैनिंग हो गई होगी वो सारी रिमूव हो जाएगी। दोस्तों, कम से कम एक मिनट के लिए आपको इसे मसाज करते हुए लगाना है और दो मिनट के लिए इसको छोड़ दीजिए। इसके बाद ना केवल आपको इसको पानी से धोना नहीं है, इसको निकालने का तरीका भी मैं आपको बताऊंगी, जिससे कि आपको जो इसका रिजल्ट है ना बहुत इंस्टेंट मिलेगा। और वो निकालने का तरीका क्या है, इसको जानने के लिए वीडियो के अंत तक ही ज़रूर बने रहिए। वीडियो को बिना स्किप किए देखें ताकि सारी डिटेल्स आपको अच्छे से समझ में आ जाए। कोई भी स्टेप आप इसमें से मिस ना करें, क्योंकि अगर एक भी स्टेप मिस हो जाता है ना दोस्तों, तो आपको वैसा रिजल्ट नहीं मिलेगा जैसा आपको मिलना चाहिए। अब बस मैं इसे दो मिनट के लिए छोड़ देती हूँ। दो मिनट बाद आपको इसको ऐसे ही निकालना है। ये देखिए, आपको लेना है नींबू का छिलका, जो हमने नींबू इसमें लिया था ना, बस उसका छिलका मैंने यहाँ पर लिया है और छिलके की मदद से रगड़ते हुए आपको अच्छे तरीके से मसाज करनी है। दोस्तों, जितना विटामिन सी नींबू के रस में होता है ना, उससे कई गुना ज़्यादा नींबू के छिलके में होता है। अगर आप यहाँ पर नींबू के छिलके का इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं तो आप टमाटर का छोटा सा टुकड़ा ले लीजिए, उससे भी आप इसको निकाल सकते हैं। ये बहुत ही तेज़ी से डार्कनेस को दूर करता है, टैनिंग को रिमूव करता है, मैल को काटता है, साथ ही आपकी रंगत को भी निखारने का काम करता है। कम से कम दो मिनट तक नींबू के छिलके से आपको रगड़ना है ताकि सालों साल से जितनी भी गंदगी हमारे स्किन पर जमी हो वो तुरंत ही कट जाए। दोस्तों, इस रेमेडी के लिए जितनी भी चीज़ें मैंने इस्तेमाल करी है ना, हर चीज़ आपके किचन में आपको मिल जाएगी, हर चीज़ हमारे घर पे अवेलेबल होती है। तो क्यों ना हम इन चीज़ों का इस्तेमाल करके हमारी सुंदरता को और भी बढ़ाएँ। और मेरी कोशिश हमेशा से यही होती है कि सिंपल इंग्रेडिएंट्स के साथ ही आपको मैं रेमेडीज़ बताऊँ। तो कैसी लगी आपको मेरी ये वीडियो? वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। हो सके तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में, ताकि आपके ज़रिए उनकी भी मदद हो जाए। Thank you so much for watching this video friends. मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।